एक तो कोरोना तो दूसरी ये आफ़र जी हाँ पहले हम कोरोना की मार जहल रहे थे कि अचानक आंध्रदेश के विशाखा पत्नम में एक फार्मा कमपणी में गैस लीकेश का मामला सामने आ गया ये घटना गुरुवार सुभा की है गैस लीक होने के बाद पूरे शहर में तनाव का माहौल है आनन फानन में इस थानिय प्रशासन और नेवी ने फैक्टरी के पास के पांच गाउं को खाली करा लिया मिल रही सूचना के अनुसार आरार वेंकटपुरम में स्थित विशाखा एलजी पॉलिमर कमपणी से खतरनाक जहरीली गैस का रिसाफ हुआ है इस जहरीली गैस के कारण फैक्टरी के तीन किलोमीटर के इलाखे प्रभावित है और प्रशासन ने फिलहाल पांच गाउं को खाली करा दिया जहरीली गैस की वजह से सैक्रो लोग, सिर्दर्द, उल्टी और सांस लेने में तकलीव की शिकायद के साथ अस्पताल पहुँच रहे हैं वही जहरीली गैस रिसाफ को बंद करने के लिए घंटों महनत करनी पर फिर जाकर जहरीली गैस का रिसाफ बंद हुआ थानिय प्रशासिन की माने तो फैक्टरी के आसपास से तीन हजार लोगों को रेस्क्यू किया गया और जहरीली गैस की वजह से अभी 170 लोगों को हॉस्पिटल में भरती किया गया वही इतनी बड़ी घटना के बाद आंधित्रदेश के सीएम जगन मोहन रड़ी हालात का जायजा लेने के लिए विशाखा पटनम रवाना हो गया शुरुवाती खबरों के अनुसार सरकारी असपताल में साथ लोगों की मौत हो चुकी है जबकि 20 लोगों की हालत गंभीर बताई जा रहे है इनमे अधिकतर बुजर्क और बच्चे है अभी आकड़ा आगे भी बढ़ सकता है विशाखा पटनम नगर निगम के कमिश्णर की माने तो पीवीसी या स्टेरेंग गैस का रिसाव हुआ है रिसाव की शुरुआत सुभा दो बचकर तीस मिनट पर हुई गैस रिसाव की चपेट में आसपास के सैकलो लोग आ गए और लोग बेहोश होने लगे जबकि कुछ लोगों को सांस लेने में दिक्कत होने लगी हाला कि गैस लिकेज के असली कारणों का पता नहीं चल पाया खलाल मौके पर विशाका पत्नों के आला अधिकारी मौजूद है और हालात पर नजर बनाए हुए